Hello guys, after long time मैं इस चैनल पे वीडियो अपलोड कर रहा हूँ एंड इस बार I will try to keep it continued. So without wasting any further time let's get. हर कैमरे में तीन चीज़ें कॉमन होती है और हर फोटोग्राफर और वीडियोग्राफर इसके बारे में जानता है। इसे हम एक्सपोजर ट्रायंगल भी कह सकते हैं। तो ये तीन चीज़ें क्या क्या हो सकती हैं? फर्स्ट आता है इसमें आपका I S O, second आपका shutter speed and third aperture. I S O I S O एक डिजिटल लाइट है और जितना महंगा आपका कैमरा होगा उसमें उतनी ही ज़्यादा I S O power होगी। I S O का आप इस तरीके से समझ सकते हैं, अगर आप लो लाइट में फ़ोटोज़ या वीडियोज़ बना रहे हैं तो आपको एक लाइट चाहिए होगी और आपके आसपास अगर लाइट वो अवेलेबल नहीं है या आपके पास कोई एक्सटर्नल लाइट नहीं है तो आप अपने कैमरे में I S O को गेन करके वीडियो को थोड़ा सा ब्राइट कर सकते हैं। बट इसके साथ भी बहुत सारी प्रॉब्लम होती हैं कि जब आप हद से ज़्यादा इसे बढ़ा दोगे तो आपकी वीडियो में ग्रेन आने लगते हैं, फ़ोटोज़ में ग्रेन शो होता है। शटर स्पीड के अपने बहुत सारे यूजेस हैं और हर फोटोग्राफर इसे अलग तरीके से यूज़ करना जानता है because her field में इसका अलग अलग तरीके से यूज़ किया जा सकता है और किया जाता है। नॉर्मल और बेसिक लेवल पर हम इसे लाइट को कंट्रोल करने के लिए यूज़ करते हैं। अपर्चर एक्सपोजर ट्रायंगल का थर्ड एलिमेंट और बेसिक सेटिंग में ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अपर्चर नंबर आपका जितना छोटा होगा आपके कैमरे में उतनी ज़्यादा लाइट आएगी, बट अपर्चर आपके कैमरे पे डिपेंड नहीं करता, वो आपके लेंस पे डिपेंड करता है। आप जो भी लेंस बाय करते हैं आप उसमें देख सकते हैं आपको अपर्चर नंबर मेंशन मिल जाएगा। सो, बिल्कुल बिगनर्स के लिए मैं कह सकता हूँ जितना छोटा आपका अपर्चर नंबर होगा आपको उतना अच्छा बैकग्राउंड ब्लर मिलेगा अपनी फ़ोटोज़ में। मैंने इन सेटिंग्स को बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड तरीके से नहीं समझाया है because अगर आप मेरी प्रीवियस वीडियोस देख सकते हैं, अगर आपको बिल्कुल डीपली जाना है उसमें बहुत सारी ऐसी वीडियोस हैं जिसमें इनके बारे में डिटेल में बात की गई है। बट अगर आपको बिल्कुल बेसिक लेवल पे जानना है, जल्दी समझना है, तो ये आपके लिए इनफ है कि आपको समझ आए एक्सपोजर ट्रायंगल में इसका यूज़ किस तरीके से किया जाता है लाइट को कंट्रोल करने में। Thank you for watching this video. अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और नॉलेज के लिए हमारे साथ बने रहें। Bye, see you.